Assalamualaikum students, welcome to our channel education for all. आज का जो लेक्चर है हमारा वो है नाइन क्लास biology का, और आज हम स्टार्ट करेंगे chapter number two solving a biological problem. तो ये होगा उसका lecture नंबर वन। सो, हमारा जो टॉपिक है वो है terms, यानी कि कुछ terms हैं, कुछ डेफिनेशंस हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले इस चैप्टर में। तो टर्म जो है नंबर वन जो है वो है ratio. अब ratio जो है वो कंपैरिजन है दो वैल्यूज़ का, जो कि इस तरह से तरतीब दिया जाता है कि first value upon second value. Example जैसे एक फ्लावर के फोर सेपल्स और ट्वेल्व पेटल्स हैं, तो उनका ratio जो होगा वो फोर ratio ट्वेल्व, और उसको हम मज़ीद इस तरह से भी एक्सप्रेस कर सकते हैं कि वन ratio थ्री, ये ratio जो है वन ratio थ्री जो है ये जैसे और हम कैलकुलेट करेंगे फोर ratio ट्वेल्व को तो ये ratio आएगा हमारे पास। अब टर्म नंबर टू जो है हमारे पास वो है बायोलॉजिकल मेथड। बायोलॉजिकल मेथड को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि एक क्वेश्चन को फॉर्मुलेट करके उसके बारे में डेटा कलेक्ट करना और लिविंग थिंग्स के बारे में हाइपोथेटिकल आंसर यानी फ़र्ज़ी जवाब को टेस्ट करके उसके जो उसका जो नॉलेज है उसको आगे बढ़ाने का जो मेथड है वो कहलाता है बायोलॉजिकल मेथड। और टर्म नंबर थ्री जो है वो है ग्राफ। अब ग्राफ को जो है वो एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन यानी तस्वीर की शक्ल में या डायग्राम के ज़रिए डिफ़ाइन किया जा सकता है, जो कि रिप्रेजेंट करता है डेटा या वैल्यूज़ को एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में। और ग्राफ पर जो पॉइंट्स होते हैं वो दो या दो से ज़्यादा चीज़ों के दरमियान के रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करते हैं। अब जो है हम टर्म नंबर फोर डिस्कस करेंगे जो कि है hypothesis. hypothesis की तारीफ़ ये है कि एक साइंटिस्ट की तरफ से एक स्टेटमेंट की फॉर्म में किया गया एक इंटेलिजेंट गैस, और ये नोट करना ज़रूरी है कि hypothesis जो है वो टेस्ट करने के काबिल होने चाहिए। और नंबर फिफ्थ जो टर्म है हमारे पास वो है लॉ। लॉ की डेफिनेशन ये कहती है कि एक साइंटिफिक लॉ जो है वो एक यूनिफॉर्म और कांस्टेंट फैक्ट है नेचर का, और ये जो है वर्चुअली यानी अमली तौर पर एक इररिफ्यूटेबल थ्योरी है यानी नाकाबिल तरदीद नज़रिया है। और अब जो टर्म है वो है इंडक्टिव रीजनिंग। इंडक्टिव रीजनिंग जो है वो मूव करता है साइंटिफिक से जनरल की तरफ। जैसे शार्क एक मछली है और सारी मछलियों के स्केल्स होते हैं, इसलिए शार्क के भी स्केल्स होते हैं।
अब जो हम डिस्कस करेंगे वो है टर्म नंबर सेवन, कंक्लूजन। एक साइंटिफिक मेथड का फाइनल स्टेप होता है कंक्लूजन, यानी नतीजा डेवलप करना। ये वो जगह है जहाँ एक्सपेरिमेंट के सारे रिजल्ट्स को एनालाइज किया जाता है और hypothesis के बारे में एक डिटर्मिनेशन यानी अज़म हासिल किया जाता है। अगर आपका hypothesis सपोर्ट किया जाता है तो सही, वरना उस पर दोबारा एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं या कोई दूसरे तरीके ढूंढे जाते हैं जो आपके प्रोसीजर को इम्प्रूव कर सकें। कंक्लूजन की एग्जांपल ये है कि ये कंक्लूजन बना कि प्लाज्मोडियम जो है वो कॉज है मलेरिया का। अब हम अपनी इस स्लाइड में टर्म नंबर एट और नाइन डिस्कस करेंगे। टर्म नंबर एट जो है वो है proportion. proportion एक इक्वेशन है जिसमें ये बताया गया है कि दो रेशोज़ जो हैं वो इक्वल हैं एक दूसरे के। एग्जाम्पल, अगर एक फ्लावर के पास फोर सेपल्स और ट्वेल्व पेटल्स हैं तो उनका ratio होगा फोर ratio ट्वेल्व, और ज़्यादा कैलकुलेट करने पर ये ratio जो है वो इस तरह से होगा कि वन ratio थ्री। तो proportion के हिसाब से ये दोनों रेशोज़ जो हैं वो एक दूसरे के बराबर हैं और वो इस तरह से लिखे जाते हैं जैसे आप देख सकते हैं कि टू के फोर ratio ट्वेल्व और फिर डबल कॉलन आ रहे हैं और वन ratio थ्री। अब जो है ला, सेकंड लास्ट जो है टर्म है वो है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन एक स्टेटमेंट है नॉलेज की जो कि हासिल की जाती है सेंसेस से और साइंटिफिक इक्विपमेंट के यूज़ करने से। अब हम अपनी लास्ट टर्म डिस्कस करेंगे जो कि है mathematicalmodels. मैथमेटिकल मॉडल जो है वो रियलिटी की इनकोडिंग और डिकोडिंग का एक प्रोसेस है जिसमें एक नेचुरल फिनोमिना रिड्यूस्ड हो जाता है एक फॉर्मल न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन की शक्ल में कैजुअल स्ट्रक्चर के ज़रिए। तो इस तरह से हमारा टॉपिक जो है terms का, डेफिनेशंस का टॉपिक ख़त्म होता है और नेक्स्ट टॉपिक जो आने वाला है वो आपको नेक्स्ट स्लाइड पे हम डिस्कस करेंगे आपके साथ। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है Differences का। तो हम डिफरेंस नंबर वन जो है वो डिस्कस करेंगे, थ्योरी और लॉ के दरमियान का डिफरेंस। थ्योरी जो है वो वेल टेस्टेड और हाईली रिलायबल साइंटिफिक एक्सप्लेनेशंस होती हैं नेचुरल फिनोमिना की, और साइंटिफिक लॉ जो है वो यूनिफॉर्म और कांस्टेंट फैक्ट होता है नेचर का। और ये थ्योरी जो है वो मोर कॉम्प्लेक्स होती है लॉस से अगर हम उसको कंपेयर करें तो, और कंटेन करती है सेवरल सपोर्टेड hypothesis को। और लॉ जो है वो यूजुअली बेस्ड करता है एक वेल सपोर्टेड hypothesis पर जो कि स्टेट करता है कि समथिंग will happen, यानी कि कुछ हो सकता है इसके बारे में या कुछ होने वाला है। और थ्योरी जो है वो अटेम्प्ट इसलिए की जाती है कि हाउ और वाई को एक्सप्लेन करने में, यानी कि क्यों और कैसे। और लॉ जो है वो कंसिडर किया जाता है यूनिवर्सली ट्रू, और वो कोई वाई यानी कि किस लिए, क्यों, किस तरह से है, तो वो इसको कुछ भी एक्सप्लेन नहीं करता, हमें कुछ नहीं बताता। थ्योरी के पास जो है एविडेंस होता है claim to back the claim को, यानी कि क्लेम को बैक करने के लिए, और लॉ के पास जो है वो एविडेंस होता है और रिजल्ट्स होते हैं उसको जैसे प्रूफ करने के लिए। अब हमारा अगला जो डिफरेंस है वो है इंडक्टिव और डिडक्टिव रीजनिंग के दरमियान। तो इंडक्टिव रीजनिंग जो है वो एक लॉजिकल प्रोसेस है जहाँ पर मल्टीपल प्रेमिसेस जो हैं वो एज्यूम की जाती हैं ट्रू और कंबाइन किया जाता है उनको एक स्पेसिफिक कंक्लूजन जिससे आती है हमारे पास। और डिडक्टिव रीजनिंग जो है वो लॉजिकल प्रोसेस है जहाँ पर कंक्लूजन जो है वो बेस्ड करता है कॉन्कॉर्डेंस ऑफ मल्टीपल प्रेमिसेस पर और जनरली जो है एज्यूम की जाता है ट्रू। और इंडक्टिव रीजनिंग में इंडक्टिव रीजनिंग जो है वो मूव्स करता है स्पेसिफिक टू जनरल कंक्लूजन, जबकि डिडक्टिव मूव्स करता है general to specific conclusion. Inductive reasoning जो है वो बॉटम अप अप्रोच है और डिडक्टिव रीजनिंग में टॉप डाउन अप्रोच है। और इंडक्टिव रीजनिंग जो है वो बेस्ड करता है पैटर्न्स और कनेक्शंस पर, और डिडक्टिव रीजनिंग जो है वो बेस्ड करता है फैक्ट्स, ट्रूथ्स और रूल्स पर। तो इस तरह से आज का लेक्चर हमारा lecture number 1 chapter number 2 का Solving a Biological Problem का जो है lecture number two, lecture number 1 and होता है। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।